गुड मॉर्निंग इस्टुडेंट्स मैं रोईता सिंग सेखाव 12 प्लस के ओनलाइन प्लेटफॉर्म पर एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ आज अपन सोल करेंगे BACB8 3rd year के 2022 के exam का physics का first paper ये है electronics तो पहले अपन कंसिडर करते हैं इसका part A जैसा कि आप सभी को बता है part A में 10 short answer type questions आते हैं तो देखते हैं part A के questions one by one अगर first question की बात की जाए तो first question आपके पास what are intrinsic and extrinsic semiconductor आपके पास अपदर्वी वे नेज अर्द चालक क्या होते हैं यह जो intrinsic semiconductor है यह होता है आपके पास pure semiconductor और pure semiconductor में जब कोई doping मिला दी जाती है किसी certain amount में तो उसे अपन कहते हैं extrinsic semiconductor या फिर जो आपके पास purest form होती है semiconductor की जो possible purest form है जो संभव सुध रूप है उसे अपन कहते हैं नेज अर्द चालक या फिर सुध अर्द चालक that means if any semiconductor is in purest form then it is known as intrinsic semiconductor या फिर pure semiconductor intrinsic semiconductor के जड़ी example की बात की जाए तो intrinsic semiconductor आपके पास होते intrinsic semiconductor या फिर जो नेज अर्द चालक है ये इसके example की बात की जाए तो germanium next silicon या फिर आपके पास हो सकता है गेलियम आर्सेनाइड सेमिकंड़क्टर इस तरह के जो सेमिकंड़क्टर या फिर इस तरह के जो अर्धचालक है इन्हें अपन कहते हैं नेज अर्धचालक या फिर सुद अर्धचालक या फिर इंट्रिंजिक सेमिकंड़क्टर अब देखते हैं एक्स्टिंजिक जाने के लिए यह जो intrinsic semiconductor है इसमें कुछ impurity मिला जाती है certain impurity मिला जाती है यह impurity आपके प्रियोडिक table के third या fifth group की होगी यह आपके तर्तिय या फिर पंचम समयों की होती है जब intrinsic semiconductor में impurity मिला दी जाए तो आपको मिलते है extrinsic semiconductor या फिर अपदर्वी अर्दचालक और यह जो impurity मिलाने का process है इसे अपन कहते हैं doping यदि extrinsic semiconductor की बात की जाए या फिर अपदर्वी अर्दचालकों की बात की जाए तो यह आपके पास होते हैं दो प्रकार के that means intrinsic semiconductors are of two types, first is आपके है, first type is N type extrinsic semiconductor and second is P type extrinsic semiconductor, simple सा मतलब है कि जब सुद अर्दचालकों में निश्चित मात्रा में निश्चित पदार्तों की असुदी मिला दी जाए तो प्राप्द अर्दचालकों को अपन कहते हैं extrinsic semiconductor या फिर अपदर्विक अर्दचालक अब यह जो असुदी मिलाएंगे इसमें third और fifth group की यह impurity होगी आपके पास इस order की कि यदि आपके पास purest form के 10 to the power 6 atoms है तो इसमें impurity atom मिलाए जाएगा आपके one atom यह approximate ratio है कोई fix ratio नहीं है यह आपके पास एक यह लगबग अनुपात है कोई इस्तिर अनुपात या फिर fix ratio नहीं है तो यह है आपके पास extrinsic semiconductor और यह यह intrinsic semiconductor और यह है आपके पास extrinsic semiconductors एक्जामपल भी पूछ सकते हैं एक्जामपल अगर intrinsic के पूछे तो आप दे दीजिए gallium, germanium, silicon, gallium arsenide और extrinsic example पूछे तो n परकार के अर्ध चालक वे p परकार के अर्ध चालक अब देखते हैं next question next question है आपके पास ripple factor define ripple factor उर्मिका गुणांग को परिवासित कीजिए अब देखिए ripple factor आपके associated है rectifier से यह जो ripple factor है यह आता है आपके rectifier में या फिर इसे अपन देखते हैं dist कारी में तो सबसे पहले यह देखते हैं कि आपके पास यह dist कारी क्या होता है या फिर what do you mean by rectifier अगर अपन general way में बात की जाए या फिर simple way में बात करें तो अपने घरों में जो electricity आती है वो होती है AC form में या फिर परत्यावरती वोल्टता या परत्यावरती दहरा प्राप्त होती है लेकिन अपने पास कुछ gadgets या फिर home appliance ऐसे होते हैं कुछ gadgets या फिर कुछ उपकरण ऐस होते हैं जिनको DC की आउशकता होती है अब DC का जो negative factor है वो यह है कि DC को transmit नहीं कर सकते long distance के लिए या फिर जो आपके पास दिष्ट धारा या दिष्ट वोल्टता है इसे लंबी दूरी तक नहीं ले जाये जा सकता तो इसके लिए AC को convert करते हैं DC में और AC को DC में convert करने का जो process है उसे अपन कहते हैं rectification that means rectification is a process of converting the alternating current और voltage into direct current और voltage मतलब यह है कि दिष्ट कारी आपके पास दिष्ट कारी AC voltage को DC voltage में convert करता है या फिर जो परत्यावरती वोल्टता है उसको बदलता है अब जब दिष्ट वोल्टता में बदलेगा तो उसमें कोई न कोई AC component बच जाएगा आपके पास कोई न कोई परत्यावरती गटक उसमें रहे जाएगा तो कितना परत्यावरती गटक रहेगा उसको बताएगा आपके ripple factor या फिर उर्मिका बुनांक या फिर आप ये भी कह सकते हो कि जो rectification process है या फिर जो आपके पास dist current की परक्रिया है उस dist current की परक्रिया में जो आपको output मिल रहा है DC form में या फिर जो dist गटक मिल रहा है वो कितना pure form में है या फिर कितना सुद रूप में है इसे measure करता है आपके ripple factor या फिर उर्मिका बुनांक तो इसकी definition या दि लिखें तो इसकी definition अपन लिख सकते हैं इसकी definition आपके पास ये होगी कि it is defined as the ratio of AC component in the output of rectifier to the DC component in the output of rectifier बतलब जितना AC component आपके पास कम होगा ripple factor उतना ही आपके पास कम होगा और ripple factor जितना कम होगा उतना ही आपके rectification अच्छा होगा या फिर आप simple way में यूं कह दीजिए कि ripple factor की value जितनी कम होगी उर्मिका गुणांक का मान जितना कम होगा आपके dist करण उतना ही अच्छा होगा या फिर rectifier या dist कारी का output है वो उतना ही pure DC देगा या फिर सुद्ध dist गटक परदान करेगा चाहे वो धारा का गटक हो या फिर वोल्टता का गटक हो तो इसका formula अपन लिख सकते हैं AC component AC component present in the output in the output of rectifier to the DC component to the DC component present in the in the output in the output of rectifier मतलब यहां आजाएगा आपके पास दिष्ट कारी के निर्गत में प्राप्त परत्यावर्ती गटक और divided by दिष्ट कारी के निर्गत में प्राप्त दिष्ट गटक यह होता है आपके पास परत्यावर्ती गुणाग half wave filter और full wave filter जो आपड़ते हो उनके लिए जो ripple factor हो different होता इसका मतलब उनकी purity है DC generate करने की वो आपके पास different होती है अब देखते हैं next question next question है आपके पास state the thevenin's theorem या फिर थेवनिन परमे का कथन दीजिए तो थेवनिन परमे की यदि बात की जाए तो थेवनिन परमे ये कहती है कि आपके पास यदि कोई electric circuit हो उस electric circuit मे a number of EMF sources and a number of resistance हो या फिर किसी परिपत में आपके पास बहुत अधिक वोल्टता स्रोत वह बहुत अधिक परतिरोध हो तो उसका simplest form दिया जाता है आपके पास थेवनिन परम से जैसे अपन ड्रो करते हैं कि आपके पास ये circuit है इस circuit में ये circuit है इस circuit में a number of EMF sources है ये dotted dotted ये represent कर रहा है कि आपके पास a number of EMF sources है मतलब यहां बहुत सी battery लगी हुई है और यहां पर आपके ये resistance है ये resistance हो गया आपके पास R1 and further series में resistance है आपके पास ये है resistance R2 उसके बाद यहां एक resistance ये consider कर लेते हैं ये resistance है आपके पास R3 और load resistance की बाद की जाए तो यहां पर ले लेते हैं load resistance जिसको हम denote करते है RL से ये है आपके पास load resistance RL तो अब ये जो circuit है ये जो परिपत्व है इसमें देखो EMF sources आपके यहां लगे हुए है V1 से लेके up to ये large number है यहां पर voltage source की या फिर EMF source की ये आपके पास V1 से लेके और कहां तक है VN तक और resistance है यहां multiple resistance है तो थेवे निंथ और हम ये कहती है कि आपके पास ये जो circuit है ये complicated circuit है इस complicated circuit को आप easily इस तरह से draw कर सकते हो कि आप इसमें केवल और केवल एक battery रख दीजिए इस battery का जो EMF है इसे अपने लिख देते हैं E0 या फिर आप चाहो तो इसे लिख दीजिए V0 और यहां पर इसके series में इसके series में एक resistance ये resistance हो गया इसके series में और ये आपके load resistance तो यहां पर as it is रहेगा और ये आपके पास यहां load resistance RL और ये जो R0 है ये हुआ आपके resultant resistance या फिर परिणामी परतिरोध तो देखिए यहां पर आपके पास ये complicated circuit है ये जो circuit है आपके पास यह complicated circuit है इतना ये यहां से लेके और यहां तक का इस circuit को आप simply replace कर सकते हो केवल और केवल इस circuit से ये ही आपके पास theorem है मतलब आपके पास किसी two port network में किसी two port network में या फिर two terminal network में a number of EMF sources and a number of resistance हो तो उनको simply replace कर दो ऐसे circuit से कि उसमें आपके केवल एक EMF source हो और उसके series में आपके resistance R0 लगावा हो अब यहां देखते हैं कि resistance R0 की value कितनी होगी यह open circuit होगा और यहां पर resultant जो resistance है वो कितना आएगा यह value होगी आपके पास R0 की और E0 की बात की जाए तो E0 की value होगी जब यहां यह सब यह जितने भी आपके पास sources लगे वे हैं इन sources को remove करके और इनके internal resistance है इनको replace करके जितना EMF आता है आपके पास वो होगा आपके यहां E0 या फिर V0 तो यह है आपके पास thevenin theorem अब देखते हैं next question next question है define stability factor या फिर इस्तायतो गुणांग की परिवासा दीजिए तो सबसे पहले तो यह की stability factor किसके लिए define करते हैं तो stability factor या फिर जो इस्तायतो गुणांग है यह define करते हैं transistor के लिए यह आपके transistor के लिए define किया जाता है और किसी transistor का जो stability factor है वो इस transistor की working efficiency को represent करता है यदि किसी transistor का stability factor आपके पास list है तो उसकी working efficiency आपके पास high होगी मतलब किसी transistor के लिए यदि इस्ताइतो गुणांक का मान निम्न है तो उस ट्रांजिस्टर की दक्सता आपके पास उच होगी मतलब इस्ताइतो गुणांक आपके पास किसी ट्रांजिस्टर के लिए minimum या फिर new term होना चाहिए अब इसकी definition क्या है तो definition यह है कि it is defined as the ratio of change in collector current IC इसी एसी रिपर्जेंट्स दे कलेक्टर करेंट चैंज इन collector current with respect to the ICO ICO इस रिवर्स सेचुरेशन कलेक्टर करेंट ICO इस रिवर्स सेचुरेशन करेंट कलेक्टर करेंट और यह कब जब आपके पास base emitter voltage constant हो साथ इसाथ यहाँ पर बीटा बीटा रिपर्जेंट कर रहा है आपके collector emitter voltage gain को या फिर संग्राहक उतसरजक वोल्टता लाब को यह दो quantity आपके पास नियत होगी तो इनका जो रेशियो ICO और ICO का जो अनुपात है इसे अपन कहते हैं stability factor या फिर इस तैतल गुनांग यहाँ पर ICO की बात की जाए तो ICO है आपके पास collector current ICO है आपके पास reverse saturated और बीटा की बात की जाए तो बीटा है आपके पास collector emitter बीटा इज कलक्टर emitter voltage gain या फिर संग्राहक उत्सर्जक वोल्ट तालाब और VBA है आपके पास base emitter voltage या फिर आप कह सकते हो इसे आधार उत्सर्जक वोल्ट तालाब तो यह है आपके पास stability factor या फिर इस तैतल गुनांग की definition या फिर परिवासन next question देखते हैं define amplification factor for FET FET की बात कर रहे हैं यहाँ पर एक FET के लिए परवर्दन गुनांग को परिवासित कीजिए तो सबसे पहले यह देखते हैं कि FET क्या है आपके पास FET होता है आपके पास field effect transistor FET is field effect transistor या फिर छेतर परभाव transistor अब FET के लिए amplification factor की definition FET के लिए amplification factor इस तरह से define किया जाता है कि it is defined as the ratio of change in drain source voltage यह देखिए drain source voltage यह change है drain source voltage में और it is defined as the ratio of change in drain source voltage to the change in gate source voltage at constant drain current यह जो आपके पास परवर्दन गुणांक है यह VDS और VGS में changes के अनुपात या फिर ratio के बराबर होता कब जब आपके पास drain current का मान नियत हो या फिर constant रहे that means amplification factor is defined as the ratio of change in drain to source voltage to the change in gate to source voltage at constant drain current तो यह है आपके पास amplification factor की definition यहां जो D है यह आपके रिपर्जेंट कर रहा है drain को और S है यह रिपर्जेंट कर रहा है आपके source को जब FET पढ़ते हैं तो उसमें यह 3 main terminals होते हैं FET के first is drain second is source and the third one is gate represented by G drain source and gate और यह जो ID है आपके पास यहां पर ID है ID is drain current ID आपके पास होता है drain current या फिर drain धारा तो यह था आपके पास FET के लिए amplification factor की definition या फिर FET के लिए परवर्दन गुनान की परिवसा दब देखते हैं next question क्या है what do you mean by distortion in amplifier या फिर परवर्दक में जो विकरती और विरूपन है उससे क्या समझते हैं तो देखिए जब amplification की process होती है या फिर परवर्दन की परक्रिया होती है तो उस परवर्दन की परक्रिया में कुछ unwanted signals या फिर advance निय संकेत है वो add हो जाते है और ये advance निय संकेत unwanted signals add होके जो output form है इस output form में disturbance produce करते हैं या फिर विक्सोब उत्पन करते हैं विक्सोब उत्पन करने से जो output है वो आपके input के similar correct नहीं होता जैसा input है वैसा output प्राप्त नहीं होता तो ये जो disturbance है या फिर unwanted signals इन्हें ही अपन कहते हैं distortion in amplifier या फिर परवर्दक में विक्रती या फिर विरूपन तो ये unwanted signal है कहां generate होते हैं ये amplification की process में या फिर परवर्दन की प्रक्रिया में उत्पन होते हैं और इनका मेन काम यह है कि जो output है उसकी form को correct form को change कर देना जो आपके पास निर्गत है इसके सही रूप को परिवर्दित कर देना जिस जैसा अपन input दिया उसका जैसा output चा रहे थे वैसा output नहीं मिलकर disturbed output मिलेगा या फिर निर्गत में विक्सोब उत्पन होंगे इन विक्सोबों को या फिर यह जो disturbance इने अपन कहते हैं विकरती या फिर विरूपन तो अपन लिख सकते हैं short में इसका answer कि these are the these are the unwanted signal these are the unwanted signals a Vansiniya Sanket produced in the process of amplification in the process of amplification या फिर जो आपके पास परवर्दन की परक्रिया है उस परवर्दन की परक्रिया में जो अपन कहते हैं distortion या विकरती या फिर विरूपन next question what do you mean by positive feedback दनात्मक पुनण निवेश से आप क्या समझते हो तो सबसे पहले तो अपन यह देखेंगे कि feedback क्या होता है या फिर यह जो सब्द है आपके पास पुनण निवेश इसका क्या मतलब होता है feedback का simple सा meaning यह है कि output signal का कुछ part वापस connect कर देना input signal में या फिर जो आपको निर्गत मिल रहा है उस निर्गत संकेत का कुछ भाग यदि आप वापस निवेश संकेत से जोड़ देते हो तो इस परकरिया को अपन कहते है feedback या फिर पुनण निवेश मतलब output signal का यदि कोई part आप input signal से connect कर देते हो तो उसे अपन कहते है feedback या फिर पुनण निवेश feedback is of two types पुनण निवेश आपके दो परकार का होता है first one is positive feedback दनात्मक पुनण निवेश and the second is negative feedback या फिर रिनात्मक पुनण निवेश अब यहाँ पूछा है कि positive feedback का मतलब क्या होता है तो यह जो feedback वगेरा आपन देते हैं यह देते हैं एमप्लिफिकेशन प्रोसेस में या फिर amplifier में तो यहां consider करते हैं कि आपके पास एक यह amplifier है यह amplifier है और यहां पर आपके पास एक यह input signal है input signal आपके पास कुछ इस form का है यह देखिए यह input signal आप यह कह सकते हो कि इसकी form आपके पास है AC यह positive cycle और यहाँ पर यह है आपके पास negative cycle जब amplification की process होती है या फिर परवर्दन की परक्रिया होती है तो इस परवर्दन की परक्रिया में भी आपके यह input signal है इसका phase 180 degree से change हो जाता है तो यह जो amplifier है यहाँ इसका output आएगा आपके पास कुछ इस तरह से यह 180 degree से change हो जाएगा 180 degree से change का मतलब जो आपके पास यहाँ positive cycle है वो convert हो जाएगी negative cycle में और जो आपके पास रिनात्मक चक्र है यह बदल जाएगा आपके पास धनात्मक चक्र में तो यहाँ पर आपके पास था input यहाँ पर यह है आपके पास input या फिर निवेसी अब जब amplifier इसको process करके देगा तो आपको मिलेगा output कुछ इस तरह से यह देखिए यह positive cycle आपके पास convert हो गई यहाँ पर negative cycle में और negative cycle convert हो गई आपके पास positive cycle में यह इसका fundamental input है यह मूल निवेस है लेकिन जब amplification होगा तो यहाँ पर यह आई है आपके negative cycle and this is positive cycle अब देखते हैं अभी तक यहाँ feedback नहीं है अभी तक यहाँ पर output का कोई भी part input में नहीं जा रहा है अब देते हैं feedback यह देखिए यह यहाँ पर दे दिया आपके पास यहाँ यह पार्ट है आपके output का अब यही पार्ट यह यहाँ दे देंगे तो आपके phase change है यह input की phase आपके पहले plus cycle है फिर उसके बाद आपके पास minus cycle है यहाँ पहले negative cycle है उसके बाद positive cycle है तो आपके पास यह जो positive feedback है इस circuit में ऐसा arrangement होता है कि यहाँ पर आपके पास यह जो cycle है यहाँ 180 degree phase shift है यहाँ पर आपके पास 180 degree phase shift है यह 180 degree phase shift यह फिर जो संकेत है उसको 180 degree से परिवर्टित कर दिया गया है यह फिर संकेत वीपरित कला में बदल दिया गया है अब यहाँ आपके पास यह feedback circuit लगावा होगा यह है आपके पास feedback circuit feedback circuit यह फिर पुन्न निवेसी परिपत अब देखिए पुन्न निवेसी परिपत में आपके पास यह इस तरह का input जाएगा इस input यह जो amplifier का output है वो input की तरह काम करेगा किसके लिए feedback circuit के लिए या फिर पुन्न निवेसी परिपत के लिए अब यह जो पुन्न निवेसी परिपत है यह क्या करेगा वापस यहाँ 180 degree phase shift देदेगा मतलब यहाँ जो amplifier का output मिल रहा था वो आपको feedback circuit के बाद मिलेगा कुछ इस तरीके का यह देखिए यह इसका output है आपके पास यहाँ जो negative cycle है वो convert हो जाएगी आपके पास positive cycle में और positive cycle convert हो जाएगी negative cycle में this is positive cycle and this is negative cycle तो अब यहाँ जब आप इस circuit को देखते हो तो यह जो circuit है यह जो आपके पास circuit है इस circuit में देखिए यहां input की बात की जाए तो पहले positive cycle थी amplified ने क्या किया 180 degree का phase shift दे दिया amplifier के बाद यह signal जा रहा है आपके पास feedback circuit में feedback circuit आपके again 180 degree का phase shift दे रहा है यहां यह feedback circuit है यह feedback circuit आपके provide कर रहा है 180 degree phase shift या फिर यह कह सकते हैं कि यह जो पुनर्ण निवेसी परिपत है यह पुनर्ण निवेसी परिपत संकेत की कला को वीपरीत कर रहा है यहां पर तो अब यदि feedback के input की बात की जाएए यहां feedback का input जा रहा है यह आपके पास fundamental input है इन दोनों signals को यदि देखते हैं तो यह आपके पास same phase में है या फिर समान कला में है तो इस तरह का feedback होता है इसे अपन कहते है positive feedback या फिर दनात्मक पुनर्ण निवेस clear है अब दनात्मक पुनर्ण निवेस हो रहा है तो यहां क्या होगा यहां पर आपके पास जो amplitude आएगा output में उस amplitude की value increase होगी क्यों क्योंकि यहां fundamental input signal जो मूल निवेसी संकेत है वो और जो feedback circuit का output है जो आपके पुनर्ण निवेसी परिपत का निर्गत है वो समान कला में है इसलिए जो resultant amplitude मिलेगा जो परिणामी आयाम मिलेगा उसकी value increase होगी या फिर उसका मान बढ़ जाएगा तो यह है आपके पास positive feedback simple way में आप इस तरह से भी define कर सकते हो कि in the positive feedback the fundamental input as well as the output or feedback circuit are in same phase या फिर जो दनात्मक पुनर्ण निवेसी होता है इसमें मूल निवेसी संकेत वे पुनर्ण निवेसी परिपत का जो निर्गत है वो समान कला में होते हैं तो जो आपके परिणामी निर्गत है उसका आयाम बढ़ जाएगा या फिर रिजल्टेंट सिगनल है उसका amplitude आपके increase हो जाएगा यह है positive feedback next question देखते है next question give the difference between voltage feedback and current feedback वोल्ट ता पुनर्ण निवेस वे धारा पुनर्ण निवेस में अंतर बता है बहुत ही simple सा question है इसका तो साइद answer बताने की जरूत भी नहीं होगी यह देखो वोल्ट ता पुनर्ण निवेस मतलब यहाँ पर आपके पास यहाँ पर आपके पास पुनर्ण निवेस किसका होगा वोल्ट ता का यह देखिए voltage feedback मतलब feedback signal में यदि voltage provide कर रहे हैं तो उसे अपन कह देंगे voltage feedback और current provide कर रहे हैं तो उसे अपन कह देंगे current feedback या फिर धारा पुनर्ण निवेस simple सा क्यूशन है ये तो पुनर्ण निवेस यदि आता है आपको feedback से आप परिचित हो तो easily आप इस क्यूशन का answer दे सकते हो कि यदि आपके पास धारा का कुछ अंस दिया जाए पुनर्ण निवेस परिपत से तो ये होगा आपके धारा पुनर्ण निवेस और यदि वोल्टता का कुछ अंस दिया जाए तो वो होगा आपके वोल्टता पुनर्ण निवेस मतलब current का कोई part as a feedback signal दिया जाए तो वो होगा आपके पास current feedback similarly if we provide some part of output voltage for the feedback then it is known as voltage feedback clear होगा यह तो अब next question what is an operational amplifier या फिर operational amplifier क्या है operational amplifier आपके पास एक 7 pin IC होती है और यह जो IC है इसका नाम है आपके IC741 अगर definition की बात की जाए कि इसकी definition क्या होगी तो definition अपन यूँ दे सकते हैं कि यह आपके पास DC coupled amplifier होता है जिसमें input लिया जाता है differential form में differential form मतलब अंतर के रूप में कि दो input लेंगे यहाँ पर और वो input होगे यहाँ differential form में और output है वो आपके high gain provide करवाता है अगर circuit diagram देखा जाए तो यह है आपके पास IC741 यह है आपके पास यहाँ पर IC741 का circuit diagram यह IC741 operational amplifier है इस पर total 8 pin होती है लेकिन कहते हैं कि it is 7 pin IC IC means integrated circuit या फिर एक ही करत परिपर होती तो इस पर 8 pin है लेकिन जो 8th pin है इसको connect नहीं करता है यह देखिए यहाँ लिखावा है not connected इसलिए अपन कहते हैं कि it is 7 pin IC अब first pin क्या करते है first pin आपके offset के काम आती है second और third pin पर input दिया जाता है यदि second pin पर अपन input देंगे यह second number pin पर input देंगे तो वो आपके होता है inverting input मतलब यदि आप second number pin पर input दे रहे हो तो output इसके opposite phase में मिलेगा और third number pin है आपके पास यहाँ non inverting pin non inverting pin का मतलब आप जिस phase में input दे रहे हो उसी phase में आपको output मिलेगा और output मिलता है आपके 6th number pin पर 5 number pin offset को null करने के लिए offset को 0 करने के लिए काम में आती है यह आपके पास circuit diagram है operational amplifier का operational amplifier आपके पास DC coupled high gain differential amplifier है और 7 pin IC होती है यह आपके पास 7 pin integrated circuit और इसका example है आपके पास IC 741 simplest operational amplifier यह होता है यह circuit diagram है अब देखते हैं next question क्या है इसका next question है give that truth table for exor gate तो exor gate किसको represent कर रहा है exor gate means exclusive or gate या फिर exclusive और gate exor gate का यदि symbol देखा जाए तो इसका symbol आपके पास यह होता है two input exor gate consider करते हैं इसका परतीक चिन आपके पास कुछ इस तरह का होता है a, b आपके पास input state है और जो output state y, a जो exor operation है उसको इस तरह से represent किया जाता है a, exor, b किसी two input exor gate के लिए यदि truth table देखे तो यहाँ आपन truth table इस तरह से बना सकते हैं यह है यहाँ पर input और यहाँ पर अपन लिख देते हैं output इन्पुट कंसिडर करते हैं यहाँ पर a and b two input exor gate ले रहे हैं output होगा इसका y is equal to a exor b अब देखिए two input two input exor gate ले रहे हैं तो input state यहाँ यह हो सकती है 0, 0, 0, 1 1, 0 and 1, 1 यह possible input states है किसके लिए for a two input exor gate अब देखते हैं output क्या होगा तो यदि 0, 0 that means दोनो input state आपके पास low हो दोनो निवेसी अवस्ताइं आपके पास निम्न हो तो इसका output होगा आपके पास low या फिर 0 यहाँ पर एक state high है तो output होगा इसका one यहाँ पर भी एक state high है तो output one यहाँ पर दोनो state high है तो इसका output होगा आपके पास zero अब देखिए क्या meaning है इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है कि आपके पास exorgate में यदि input state में number of one यह देखो number of one या फिर number of high state odd times आएगी with sum बार आएगी तो यहाँ इसका output होगा आपके पास high या फिर one और यहाँ देखिए यह 00 है तो यहाँ पर आपके जो high है वो zero times है तो output होगा आपके zero यहाँ पर भी दोनो state दोनो input state आपके पास one one है इसका मतलब यह है कि दोनो input state आपके even times है two times आ रही है यहाँ पर high state दो बार आ रही है तो यह sum संख्या में आ रही है तो इसका output होगा आपके पास zero तो यहाँ यह जो exorgate है इस चीज को बताता है कि इसका use आपके पास होता है as a parity checker यह आपके इसका use है exorgate is used as parity checker या फिर exorgate है इसका उपयोग parity check करने के लिए होता है simple सी definition है कि यदि आपके निवेसी आवस्ता में उच अवस्ताओं की संख्या या फिर number of once with some bar आए तो इसका output होगा आपके पास यहाँ पर high या फिर उच तो यह था आपके पास part A इसका जो PDF है Hindi और English दोनो language में handwritten PDF है यह आपको हमारे 12th प्लस एप पर मिलेगा जब आप 12th प्लस एप को खोलो गे तो उसमें document नाम से एक icon बनावा है तो उस icon में यहाँ आपको इस paper की Hindi और English दोनो language में PDF मिल जाएगी Thank you